Hello everyone, welcome back to my channel Suman vlog Uttarakhand. तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। देखिए मौसम कितना अच्छा हो रहा है हमारे यहाँ का, बारिश हल्की हल्की सी। एंड आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। आज के वीडियो में हम बनाएंगे गार्लिक और जिंजर का पेस्ट, यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट घर पे बनाए हुआ भी बहुत लॉन्ग टाइम तक स्टोर कर सकते हैं हम इसे घर पे। तो गार्लिक और जिंजर के पेस्ट बनाने के लिए हमें अदरक और लहसुन चाहिए होगा। तो लहसुन तो मेरा छिला हुआ रखा हुआ है फ्रिज में, क्योंकि मैं लहसुन छिला ही लेके आई थी। एंड अदरक को मुझे छीलना होगा। तो अदरक छीलने का सबसे अच्छा ट्रिक है स्पून। हम नाइफ़ और कटर का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नाइफ़ और कटर में क्या होता है ना कि उसमें कुछ ना कुछ मात्रा जिंजर की रह ही जाती है। तो अगर हम कट नाइफ़ और कटर को छोड़ के हम स्पून का यूज़ करें तो स्पून से आप देख सकते हो कितनी हल्की सी ऊपर की परत निकलती है बस, और एकदम फटाफट जिंजर छिल जाता है। तो जिंजर तो मैं इतना नहीं छिलूँगी जितना मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, क्योंकि अगर आप लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाते हैं तो आपको उसमें अदरक की मात्रा कम डालनी होती है, क्योंकि ज़्यादा अदरक बहुत ज़्यादा मिर्ची सा मिर्ची सा हो जाता है एंड लहसुन तो ज़्यादा ही पड़ता है। तो देखिए मैं चम्मच की सहायता से कैसे आसानी से अदरक को छील रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा अदरक पूरा छिल गया है और कुछ कुछ थोड़ा बहुत बचा हुआ है, उसको भी साफ़ करेंगे। उसको साफ़ करने के लिए एक बाउल में पानी लेंगे और पानी में दोनों हाथों से अदरकों को पकड़ के रब करेंगे। तो देखो जैसे मैंने अदरक को रब किया तो उसके जो बचे हुए छिक्कल थे वह ऊपर पानी के ऊपर तैरने लग गए। तो अब इनको हम अच्छे से वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद हम अदरक के पीसेस करेंगे, क्योंकि होता क्या है ना, अदरक अगर हम साबुत अदरक के पीसेस डाल दें अगर हम मिक्सचर के जार में, या तो जार ख़राब हो जाएगा और या तो अदरक पिसता ही नहीं है क्योंकि वो बहुत मोटे से पीस होते हैं उसके और बड़े से होते हैं। तो इसके लिए पहले हमें अदरक को स्लाइस के रूप में गोलाकार या लंबे लंबे टाइप से काटने पड़ेंगे ताकि अदरक आसानी से मिक्सी में ग्राइंड हो जाए। और आप देखिए मैं सारे के सारे अदरक के पीसेस काट रही हूँ पतले पतले से। इसको काटने से हमारे लिए भी अच्छा होता है, वरना हमें पता है मिक्सी लगातार घुमानी पड़ती है और बहुत ज़्यादा देर तक अगर हम मिक्सी को ऑन रखते हैं तो मिक्सी भी गर्म हो जाती है। अगर हम इसके पीसेस काट के डालें तो ये आसानी से ग्राइंड हो जाता है। तो अदरक के सारे पीसेस मैंने काट दिए हैं और मैंने अब फ्रिज से लहसुन भी निकाल लिया है। तो लहसुन की मात्रा देखिए आपने, मैंने ज़्यादा रखी हुई है अदरक से। अदरक की क्वांटिटी कम है और लहसुन की क्वांटिटी ज़्यादा है। एंड इसके लिए हमें चाहिए ऑयल पेस्ट बनाने के लिए एंड सॉल्ट एंड एक कंटेनर। अगर आपको पेस्ट लॉन्ग टाइम के लिए रखना है, यानी महीना छः महीने छः महीना साल भर के लिए रखना है, तो आप कंटेनर शीशे का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको महीना दो महीने के लिए रखना है तो आप प्लास्टिक का कंटेनर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि लहसुन तो आजकल हर घर में शायद दाल में, सब्जी में एंड चिकन में पड़ता ही है, तो हर कोई आजकल स्टोर करके रखता है। तो इसके लिए हम पहले मिक्सी के जार पे लहसुन और पेस्ट डाल देंगे, देन उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और ऑयल डाल देंगे। नमक आप जितना डाल सको उतना अच्छा है, क्योंकि नमक के उससे पेस्ट ख़राब नहीं होता है और ज़्यादा टाइम के लिए चलता है। आप देख सकते हो अचार में भी हम ज़्यादा नमक डालते हैं, ये कारण यही है। अगर हम नमक कम डालें तो ख़राब होने की संभावना रहती है, अगर हम नमक ज़्यादा डालें तो ख़राब नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं मैंने एक बार तो पूरा लहसुन और अदरक का पेस्ट तैयार कर लिया है और मैं अपने कंटेनर में डालूँगी। मेरा प्लास्टिक का ही कंटेनर, क्योंकि मेरा ये प्लास्टिक का डब्बा महीना दो महीने से ज़्यादा चलता भी नहीं है, बस महीने दो महीने में मेरा इतना कंटेनर ख़त्म हो जाता है। एंड अब मैं दोबारा यही प्रोसेस करूँगी। देखिए मैं इसमें ऑयल मिलाऊँगी एंड सॉल्ट मिलाऊँगी।
तो अदरक और लहसुन का पेस्ट लगभग मेरा बन ही चुका है। ये लास्ट शिफ्ट है कि मैं लास्ट बार जार में गार्लिक और ginger डाल के उसका पेस्ट तैयार कर रही हूँ। और आप देख सकते हो मेरा जो कंटेनर है वो भी लगभग फुल ही हो चुका है। तो सबसे पहले मैं हाथ धो के अपनी मिक्सी को साफ़ करके उसको साइड में रख दूँगी, क्योंकि मेरी मिक्सी परमानेंट यहीं पे रहती है, क्योंकि मुझे टाइम टू टाइम चाहिए होता है मिक्सी में का यूज़ मैं बहुत ज़्यादा करती हूँ। और उसके बाद मैं मिक्सी के जार के ढक्कन को अच्छे से साफ़ करूँगी, क्योंकि ये लास्ट टाइम था, उसके बाद तो मुझे इसमें पेस्ट अभी बनाना नहीं है, क्योंकि मेरा पेस्ट सारा बन चुका है। तो अब मैं सारा इसको अच्छे से साफ़ करूँगी। और आप सबसे अच्छी बात है, देखो पेस्ट एकदम फिक्स बना हुआ है। मेरा जो कंटेनर है वो ना आधा है ना एकदम ओवर हो रखा है, ठीक मात्रा पे बना हुआ है। तो हम इसको स्टोर भी कर सकते हैं, इसको हम फ्रिज में रखेंगे तो महीना छः महीना आराम से हम इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम तो खुद करते हैं। हम जब कभी सपोज़ हम गर्मियों की छुट्टियों में घर जाते हैं तो अगर हमने पेस्ट बचा हुआ होता है तो हम इसको ऐसे ही फ्रिज में स्टोर कर देते हैं। एंड जब हम घर से आते हैं तो हमारा पेस्ट वैसा का वैसा ही रहता है, मतलब ना कोई स्मेल आती है और ना ही कोई ख़राबी होती है, और हम अगेन इसका यूज़ कर लेते हैं। तो इसका यूज़ करनी करिए, एक बार बनाइए ज़रूर अगर आपको अच्छा लगे तो। और उसके बाद ये है हमारी बैल्कनी छोटी वाली, जो हमने ginger के छिलके निकाले हुए थे ना, मैं उसको कचड़े में नहीं डालती, उसके छिक्कल जो मैं एक प्लेट में लेके आई हूँ और मैं इन सबको अपने गमलों में डालूँगी, क्योंकि जो ginger, जि-, ginger के छिलके होते हैं ना, इसमें फास्फोरस की मात्रा बहुत अधिक होती है, जो पेड़ों को एकदम स्पीड में ग्रो करने में सहायता करते हैं। तो मैं अपने सारे प्लांट्स में थोड़े-थोड़े से ginger के छिक्कल डाल दूँगी। और वैसे भी आजकल बरसात का मौसम है, एकदम ये बारिश में दो दिन में ही इसके अंदर घुस के बहुत अच्छे हो जाएंगे प्लांट्स। तो ये भी एक यूज़ है कि हम छिल-, छिलके का यूज़ कर सकते हैं। एंड बहुत लोग तो ginger का छिलके का यूज़ सूप बनाने में भी करते हैं। तो अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा एंड चैनल को शेयर कीजिएगा। और अगर ना आए तो डिसलाइक भी कर दीजिएगा। Okay, bye, take care.